दूस्तों अगर आपके पास आधार कार्ड और राशन कार्ड है तो आपके लिए ये एक अरजेंट वीडियो है अगर आपका आधार कार्ड राशन कार्ड के साथ लिंक है और आप हर महिने वन नेशन वन राशन कार्ड के तुरू राशन भी लेते हैं तो यू आईडिया इन सबको आधार कार्ट को अपडेट करवाना कॉंपरसरी हो गया है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे दोस्तों आप मात्र 25 रुपए दे कर अपने राशन कार्ट को और आधार कार्ट से जो भी सरकारी युजनाओं का लाव उठाते हैं उन सब चीजों को बचा पाएंगे और 25 रुपए में अपने आधार कार्ट को अपडेट कर पाएंगे तो यह वीडियो आप सभी के लिए कंपरसरी है बहुत इंपोर्टेंट है तो इस वीडियो को थोड़ा सभी बोल सकता हूं मिस मत करना एंड तक देखना और वीडियो पसंद आएगी तो लाइक को शेर कर देना तो यहाँ पर दोस्तो आप देख सकते हैं यही ट्वीट आधार कार्ट की तरब से किया गया है और यह ट्वीट दोस्तो सुबर 9 बच कर 30 मिनिट पर किया गया है तारीक भी आप देख सकते हैं 24 तारीक यानि कि आज का ही यह टारीक है और यहाँ पर कुछ important चीजे बताई गई है अपडेट आधार को लेकर और उपर दोस्तो आप देखेंगे तो यहाँ पर लिखा गया है साप साप कि अगर दोस्तो आप राशन लेते हैं जैसे कि राशन में भी टेकें अक्रोस दे कंट्री विद दे हिल्प आधार अंडर दे वन नेशन वन राशन कार्ड प्रोग्राम अपडेट योर आधार बाई विश्टिंग आधार सेंटर नियर यू यानि कि कहने का मतलब यह है कि अगर आप वन नेशन वन राशन कार्ड के थ्रू राशन लेते हैं तो आपको अपने आधार कार्ड को अपडेट कराना है जल्द से जल्द अगर आप अपडेट नहीं कराते हैं तो आपको आई थिंक आगने वाले दिनों में राशन नहीं मिलेगा तो यहाँ पर कैसे अपडेट कराएंगे कितना चार्जेश लगेगा उसके बारे में भी बताएगा है ओनलाइन पचीस रुपे और आफलाइन आपको पचास रुपे का चार्जेश देना पड़ेगा अब इसे अपडेट कैसे कराना है कैसे आधार कार्ड में डॉकुमेंट को अपडेट कराएंगे आईए उसका पूरा प्रोसेस में आपको स्टेप बाई स्टेप बता देता हूँ दोस्तों आधार कार्ड में डॉकुमेंट को प्रेट कराने के लिए सबसे पहले Google को ओपेंड करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है माई आधार आप यहाँ पर देख लिए यहाँ आधार लिकर सर्ज करते हैं माय आधार के ओफिसियल पोर्टल आ जाती है जिसे आपको यहाँ से ओपेंड करेना है ओपेंड करने के बाद ऐसा इंटरफेस आता है तो यहाँ पर दोस्तों सिंप्ली लॉगिन के उपर क्लिक करना है जैसे आप login के उपर click करेंगे अब यहाँ पर दोस्तों आपको simply अपना जो आधार number होता है उसे यहाँ पर enter कर देना है 12 digit का आधार number आधार number डालने के बाद यह जो capture दिया गया है इसे दोस्तों आपको नीचे डाल देना है उसके बाद simply send OTP के उपर click करना है जैसे send OTP के उपर click करेंगे आपके आधार कार्ट के साथ जो भी mobile number लिंक होगा न उस पर एक OTP बेजा जाएगा जिसे simply आपको यहाँ पर डाल देना है उसके बाद दोस्तों login के उपर click करना है उसके बाद आप इस portal में login हो जाएंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं सभी services आपको देखने को मिल जाएंगी और दोस्तों नीचे ही आपको देखने को मिलेगा document update तो यहाँ पर दोस्तों आपको click करना है इसके उपर click करेंगे तो यहाँ पर काफी important चीज़े लिखी गई है जिसे आप read out कर सकते है यहाँ पर आपको दो document upload करना होगा एक proof of identity और दूसरा है दोसो proof of address यह दो document को आपको यहाँ पर verify करना है यानि कि upload करना है और इसके लिए दोस्तों आपको जो fees वगर है देनी पड़ेगी ओ भी यहाँ पर mention किया गया है उसके साथ जो data है दोसों जो document आप upload करेंगे उसका data exact match होना चाहिए यहाँ पर fees आप देख सकते हैं पचीस रुपए कि आपको fees देनी पड़ेगी ठीक है और एक important चीज़ यहाँ पर mention की गई है कि जो भी आप document update करेंगे उसके दोसों आपके demography में कोई भी changes नहीं आएगा जैसे कि name, date of birth, gender सब कुछ वैसे को वैसे ही रहेगा उसमें कोई भी changes नहीं किया जाएगा ठीक है तो यहाँ पर simply आपको next के button पर click करना है यहाँ पर कुछ यह process है तो आपको यहाँ पर next कर देना है जैसे आप next करेंगे आपके यहाँ पर आधार कार की सभी details show होने लग जाएगी जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं तो simply आपको इसके उपर click कर देना है कि यहाँ सभी details correct है ठीक है यहाँ पर आपको जो है I verify के उपर क्लिक कर देना है उसके बाद simply आपको दोस्तों नीचे की तरफ आना है नीचे आएंगे तो यहाँ पर दिया गया है please upload proof of identity यहाँ पर आपको एक document को upload करना है उसके लिए सबसे पहले आपको select करना है आप कौन सा document देंगे यहाँ पर marriage certificate भी दिया गया है और school ID card भी upload कर सकते हैं राशन कार्ड भी SCHT का caste certificate भी upload कर सकते हैं school living certificate भी दिया गया है यहाँ पर secondary school का living certificate उसके साथ साथ नीचे आएंगे तो ओटा ID card बहुत सारी चीज़े यहाँ पर दी गई है जो भी document आपके पास है वो select कर लेजे हमने यहाँ पर ओटा ID card select कर लिया है अब जो भी आप यह select करेंगे document ना दोस्तो वो आपको upload करना है जि pg, png और pdf यह तीन format में ही आप यहाँ पर document को upload कर सकते हैं उसके बाद दोस्तो जो भी आपने दस्तावेज यहाँ पर select किया है उसे दोस्तो यहाँ पर आपको upload करना है ठीक है upload करने के लिए इसके उपर click करना है continue के उपर click करना है यहाँ पर आपको अपना दस्तावेज जो है upload कर देना है जैसे कि यहां पर हमने upload कर दिया है इस प्रकार से आपको upload कर लेना है नीचे आना है अब यहां पर दूस्टों आपको proof of address आपको अपने address का भी proof एक देना है तो उसके लिए इसके उपर select कर लेना है कोई भी एक document यहां पर सभी document है जो भी आपके पास available हो, passport हो गया, राश्चन कार्ड हो गया, या फिर school ID कार्ड हो गया, यहाँ पर भी काफी साइच चीजे दी गई है, water bill हो गया, water ID कार्ड यहाँ पर भी आप दे सकते हैं, या फिर electricity bill तो सबके पास होता है, ओ भी आप यहाँ पर दे सकते हैं, तो हम यही द दोस्तों यह दस्तावेज यहाँ से आपको upload कर लेना है, यहाँ पर आप देख लीजी हमने इसे भी upload कर लिया है, दोनों ही दस्तावेज यहाँ पर upload हो गये हैं, उसके बाद आपको simply दोस्तों यहाँ से confirm कर लेना है, यह जो tick mark है, इसके उपर क्लिक करना है, नेक्स्ट कर है, जैसे आप next करेंगे, आपको इसे ok कर देना है, ok करने के बाद यह थोड़ा सा load होगा, और यहाँ पर आपको payment के लिए बोला जाएगा कि 25 रुपए का आपको payment देना पड़ेगा, document को update कराने के लिए, तो यहाँ पर I hereby confirm के उपर क्लिक करके make payment के उपर क्लिक करना है, अ या फिर और भी चीज़ें यहाँ पर दी गई है, कार्ड वगर इसे भी payment कर सकते हैं, जैसे दोस्तों आप यह payment करते हैं, आपके आधार कार्ड में दोस्तों 10 दिनों के अंदर document को update कर दिया जाएगा, अगर कोई भी गलती होगी, जैसे कि आपका नाम match नहीं करेगा, या फ फोटो, बायोमेट्रिक, तो ऐसे में दोस्तों आपको कुछ भी अभी करने की जरूरत नहीं है, बजले कि आपने update करवा लिया है पहले से ही, तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आपका document automatically update हो जाएगा, ठीक है, और जिन लोगों ने कुछ भी update नहीं करवाया है दस साल के अंदर, तो उन लोगों को दोस्तों ये चीज करनी है, ठीक है, आपको साथी चीज़े समझ में आ गई होगी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, तो वीडियो को लाइक को शेर कर देना, ठेक्यों दोस्तों, बाय बाय, एंटे केर,